Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपनी मैक्रो economics की बुक में से excess demand and deficient demand chapter को स्टार्ट करेंगे, जो कि काफी इंटरेस्टिंग है और काफी इजी है। सो गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आप अपने डाउट मुझसे youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey. Right, so accounts, business, economics तीनों सब्जेक्ट्स में से किसी के भी डाउट आप पूछ सकते हो। अब हम स्टार्ट करते हैं गाइस अपने चैप्टर को, जिसका नाम है excess demand and deficient demand. तो सबसे पहले excess demand को पकड़ते हैं। देखो इसका नाम क्या है, excess demand. एक्सेस मतलब ज्यादा, डिमांड यानी कि मांग। तो अगर हमारे देश में डिमांड ज्यादा हो जाती है तो उसे excess demand कहते हैं। बट सिर्फ इतनी डेफिनेशन पूरी नहीं है, टीचर मार्क्स नहीं देगी। बुक की डेफिनेशन क्या कहती है, कहती यही है लेकिन अलग तरीके से। So excess demand refers to the situation. Excess demand हम किसे कहते हैं, उस सिचुएशन को कहते हैं व्हेन एग्रीगेट डिमांड, जब हमारे देश में एग्रीगेट डिमांड क्या होती है, देश की demand, aggregate demand is more than the aggregate supply. जब हमारे देश में एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई से ज्यादा हो जाती है, corresponding to the full employment level of output in an economy, यानी कि जब हमारा इक्विलिब्रियम लेवल था उस समय पर हमारे देश में डिमांड बढ़ जाए तो हमारा इक्विलिब्रियम लेवल किसे कहते हैं गाइस, ये एग्रीगेट सप्लाई का कर्व होता है जो कि आपने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा है, और ये एग्रीगेट डिमांड का कर्व होता है। ठीक है, इसकी बेसिक थ्योरी काफी इंटरेस्टिंग है, अगर आपने नहीं पढ़ी है तो मेरी प्रीवियस वीडियो देखना प्रीवियस चैप्टर की, उनमें आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ आएगी। सो गाइस इक्विलिब्रियम लेवल होता है जब हमारी डिमांड हमारी एग्रीगेट सप्लाई के बराबर हो जाती है, राइट। यानी कि यहाँ पे जहाँ पे ये इसे कट कर रहा है ये हमारा इक्विलिब्रियम लेवल है। इक्विलिब्रियम लेवल हमारा आउटपुट में भी है, एम्प्लॉयमेंट में भी है। ठीक है, अब इससे ज़्यादा यानी कि हम लोग अपने एम्प्लॉयमेंट में फुल एम्प्लॉयमेंट अचीव कर चुके हैं, जितने लोग काम करना चाहते हैं उन लोगों को काम मिल रखा है। अब अगर ऐसी सिचुएशन में गाइस हमारे देश में डिमांड बढ़ जाए, ठीक है, तो वो एग्रीगेट सप्लाई कर्व को ऊपर कट करेगी। बट क्योंकि हम लोग अपने आउटपुट में भी सफिशिएंट जितना सप्लाई कर सकते थे पूरा का पूरा सफिशिएंट कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास लेबर जो है जितनी थी सब काम पे लगे हैं, तो अब ज़्यादा काम तो नहीं हो सकता, ज़्यादा हम लोग आउटपुट प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे केस में गाइस जो आ, ये प्राइस लेवल हमारा जो यहाँ से यहाँ पे बढ़ जाता है, ठीक है, वो होता है महँगाई, इन्फ्लेशनरी गैप। तो ऐसे सिचुएशन में देश में इन्फ्लेशनरी गैप की सिचुएशन आ जाती है। तो ये एक प्रॉपर कर्व है गाइस, ये मैं रफ में बना रही थी, ये एक प्रॉपर कर्व है।
कि हमारे देश में जब भी एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई से ज़्यादा होती है, कब ज़्यादा होती है? जब हम लोग इक्विलिब्रियम लेवल पर होते हैं और फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल होता है हमारी इकोनॉमी में। फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल बोले तो जितने लोग काम करना चाहते हैं सबको काम मिल रखा है, उसे फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल कहते हैं। तो अगर ऐसी सिचुएशन में लोग ज़्यादा डिमांड करने लग जाए तो भाई हमारे पास लेबर नहीं है बनाने के लिए, अब ऐसी सिचुएशन में महंगाई आ जाएगी। तो कर्व क्या है गाइस? नॉर्मल आपको पता है दो डंडियां होती है ऐसे करके, ये एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस होता है, ये हमारा एग्रीगेट डिमांड एंड सप्लाई का है। अब एग्रीगेट डिमांड का कर्व ये गया, एग्रीगेट सप्लाई का कर्व ये आया, इसने इसको कट करा पॉइंट ई पर। ये हमारा इक्विलिब्रियम लेवल है, ठीक है, फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम सिचुएशन है कि हमारे में यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट भी पूरी की पूरी है। अब ऐसे केस में अगर डिमांड बढ़ जाए, देयर आर मेनी फैक्टर जिनकी वजह से डिमांड बढ़ती है, जो कि मैं अभी बताऊंगी आपको। तो ये जो गैप आ जाता है इसे हम कहते हैं इन्फ्लेशनरी गैप, यानी कि महंगाई आ जाना। सो इन्फ्लेशनरी गैप बेसिकली क्या होता है? इज द गैप जो कि हमारी actual aggregate demand exceeds the aggregate demand required for the equilibrium level, यानी कि हमारे इक्विलिब्रियम लेवल के लिए जो डिमांड चाहिए थी, लेट सपोज 20 यूनिट की चाहिए थी और सप्लाई भी 20 यूनिट की थी, लेकिन अगर हमारी डिमांड 25 यूनिट की हो जाए तो जो ये 5 यूनिट का हमारी जो डिमांड बढ़ रही है ये कैसे दूर होगी? महंगाई आकर। क्यों महंगाई आएगी गाइज? ऐसा क्यों होगा कि भाई हमारे देश में डिमांड बढ़ी है, अच्छी बात है डिमांड बढ़ना तो, बट महंगाई आ गई क्यों? क्योंकि हमारे पास फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल था, हम और ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं कर सकते हैं, जितना प्रोडक्शन है इसी से सेटिस्फाई करना है हमें अपनी पब्लिक को। तो ऐसे केस में महंगाई आ जाएगी क्योंकि जने ज़्यादा होंगे, चीज़ कम होगी, और इसका बेनिफिट्स किसको मिलता है? प्रोड्यूसर्स को। सो ये हमारा इन्फ्लेशनरी गैप कहलाता है, ठीक है। अब ऐसे केस में इफेक्ट क्या आता है हमारी इकोनॉमी में? क्या हमारा आउटपुट बढ़ेगा? सो नो, हमारे देश में कोई आउटपुट नहीं बढ़ सकता, यानी कि प्रोडक्शन नहीं बढ़ सकती। क्या हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी? नहीं, हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट भी नहीं बढ़ेगी क्योंकि ऑलरेडी हम लोग फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल पर थे। तो क्या होगा? महंगाई बढ़ेगी। यस, जनरल प्राइस लेवल हमारे देश में महंगा हो जाएगा क्योंकि चीजें कम हैं और डिमांड ज़्यादा है, ठीक है। जैसा कि आपने देखा कोविड के सिचुएशन में जब ऑक्सीजन की डिमांड जन बढ़ गई थी तो एकदम से प्रोडक्शन नहीं हो सकता था, तो क्या हुआ, चीजें 10 गुना 100 गुना दाम पर बिकी थी। अब ये तो गाइस एक सिंपल सा कर्व था जिसमें आपको एक ए ए एस बनाना है, एग्रीगेट सप्लाई, ए डी बनाना है, कट करना है, फिर ए डी के पैरेलल में ए डी वन बना दो और जो ये गैप होगा इन्फ्लेशनरी गैप कहलाएगा। बेस में आपको क्या देना है एक्स एक्सिस पर, income, employment and output level, यहाँ पर आपका एग्रीगेट डिमांड दिखाना है। अब इसके बाद बात करते हैं गाइस कि ऐसी सिचुएशन हमारे को क्यों फेस करने को मिलती है। तो पहला Reason है rise in propensity to consume. Propensity to consume किसे कहते हैं गाइस?
किसे कहते हैं प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम? एमपीसी को। यानी कि अगर हमारे देश में खर्चने का पैटर्न बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ज़्यादा लोग इनकम कमा रहे हैं और जितनी कमा रहे हैं चलो उसमें ज़्यादा खर्च कर रहे हैं, तो एमपीसी आपने बेसिक चैप्टर में पढ़ा है, that is marginal propensity to consume. अगर हम अपनी इनकम का ज़्यादा खर्च करने लग जाते हैं तो देश में डिमांड बढ़ जाती है। वहीं अगर किसी देश में कम खर्चा जाता है तो वहाँ पे डिमांड कम रहती है और वहाँ पे सेविंग ज़्यादा होती है। तो एमपीसी जितना ज़्यादा होगा सेविंग उतनी कम होगी, ठीक है। तो अगर किसी देश में एमपीसी ज़्यादा है इट मीन्स डिमांड ज़्यादा है। तो ये भी Reason हो सकता है कि अगर किसी देश का खर्चने का पैटर्न बढ़ जाए तो वहाँ पे डिमांड बढ़ जाती है। सेकंड, रिडक्शन इन टैक्सेस, यानी कि गवर्नमेंट ने अगर टैक्सेस कम कर दिए तो क्या होगा, लोगों के हाथ में पैसा बचेगा, डिमांड बढ़ेगी, चीज़ें खरीदेंगे। Third, increase in government expenditure. Government अगर अपने खर्चे बढ़ा देती है, खर्चे बढ़ाना मतलब क्या होता है कि मतलब उड़ा रही है, नहीं, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर मतलब गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स बना रही है, रोड्स बना रही है, तो ऐसे में लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिलती है, ठीक है, समझना इस बात को। ऐसे में लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिलती है तो उनके हाथ में इनकम जनरेट होती है, जो कि हमने इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर चैप्टर में पढ़ा था। तो लोगों के हाथ में जब पैसा आता है, किसके थ्रू आता है, गवर्नमेंट ने, क्योंकि उनको डिफरेंट डिफरेंट अपॉर्चुनिटी दी बाय एक्सपेंडिचर, खुद का खर्चा किया लेकिन लोगों के हाथ में पैसा दिया, इस केस में भी डिमांड बढ़ेगी क्योंकि लोगों के हाथ में पैसा आएगा और वो अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए खर्चेंगे। फोर्थ है गाइस, इंक्रीज इन इन्वेस्टमेंट। अगर गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट बढ़ा दे तो भी लोगों की इनकम डायरेक्टली इफेक्ट होती है, जो कि हमने इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर में ये भी चीज़ हमने पढ़ी। गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर रोड वगैरह है, सेम वे में इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर है। इसके बाद है फॉल इन इंपोर्ट्स, यानी कि अगर हम बाहर से जो सामान मंगाते थे बंद कर दिया, भैया देश का मेक इन इंडिया खरीदेंगे तो भी क्या होगा, कंजम्पशन बढ़ जाएगी। इसके अलावा राइज इन एक्सपोर्ट, बाहर के लोग हमसे मंगाने लग जाए तो क्या होगा, हमारे देश की प्रोडक्शन में डिमांड ज़्यादा आ जाएगी, तो भी हमारे देश में जो डिमांड होगी वो बढ़ जाएगी। इसके अलावा है गाइस डेफिशिट फाइनेंसिंग। जब गवर्नमेंट डेफिशिट फाइनेंसिंग यानी कि घाटा चल रहा होता है और उस केस में मनी सप्लाई करती है, देश में पैसा आ जाता है, पैसे को प्रवाह किया जाता है, फ्लो किया जाता है मनी को इकॉनमी में, ताकि लोगों की डिमांड बढ़े, तो उस केस में एग्रीगेट डिमांड बढ़ जाती है। तो गाइस ये मेन रीजंस थे जिनकी वजह से excess demand होता है, उसका इफेक्ट मैं आपको बता चुकी हूँ और excess demand का मतलब। तो ये गाइज आज के इस टॉपिक में था। आई होप गाइज आप लोगों को समझ आया होगा। अगर स्टिल आपके मन में कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो या फिर कमेंट कर सकते हो। Thank you.